हेलो फ्रेंड्स, यह वीडियो 2016 में massachusetts में रविवार 7 अगस्त को हुई घटना के बारे में है। 27 साल की VANESSA MARCOTTE princeton massachusetts के छोटे से शहर में अपनी मां रोसन्ना से मिलने जा रही हैं। उस धूप और गर्म दिन में उसने दौड़ने का फैसला किया क्योंकि वह आमतौर पर बहुत सक्रिय रहती थी। अक्सर बाहर टहलने और योग का अभ्यास करने के बाद कुछ ही घंटों में उसे न्यूयॉर्क शहर के लिए बस पकड़नी थी, जहां वह काम करती थी और रहती थी। दौड़ने के बाद वनेसा घर नहीं लौटी। उसकी मां रोसाना अपनी बेटी की लंबी गैरहाजिरी को लेकर बहुत चिंतित थी, क्योंकि वनेसा के लिए यह व्यवहार असामान्य था, इसलिए रोसन्ना मदद के लिए पुलिस के पास गई। इस मामले ने राष्ट्रीय मीडिया का बहुत ध्यान आकर्षित किया, क्योंकि पिछले तीस साल से princeton के छोटे से शहर में इस तरह की घटना नहीं हुई थी। इसके अलावा कुछ ही दिन पहले एक अन्य धावक और फिटनेस ब्लॉगर तीस साल करीना वेट्रानो न्यूयॉर्क शहर के पड़ोस में इसी तरह की घटना में शामिल थी। वनेसा थेरेसा मार्कोटे का जन्म 17 जून उन्नीस सौ उन्यासी को लेमिंस्टर, massachusetts में हुआ था। उन्होंने स्कूल में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया और 2011 में boston विश्वविद्यालय से संचार में स्नातक की डिग्री के साथ सुम्मा कम लॉड की उपाधि प्राप्त की। ग्रेजुएशन के बाद उन्होंने boston में वर्डस्ट्रीम नामक एक ऑनलाइन मार्केटिंग सॉफ्टवेयर स्टार्टअप में काम किया। बाद में वह गूगल के न्यूयॉर्क शहर कार्यालय में एक अकाउंट मैनेजर बन गईं। लगभग हर दो महीने में एक बार वनेसा को अपनी मां और चाची से मिलने का अवसर मिलता था, जो दूसरे राज्य में लगभग चार हजार की आबादी वाले छोटे से ग्रामीण शहर princeton में रहती हैं। वह परिवार की इकलौती संतान थी, इसलिए उसकी मां रोसन्ना हर मुलाकात के लिए उत्सुक रहती थी और जब उसकी बेटी को उससे मिलने का अवसर मिलता तो वह खुश होती थी। रविवार सात अगस्त को लगभग एक बजे वनेसा दौड़ने के लिए और फिर उस दिन बाद में न्यूयॉर्क वापस जाने के लिए कम्यूटर बस लेने के लिए ब्रुक स्टेशन रोड पर स्थित अपनी मां के घर से निकली। जिस जगह में वह दौड़ने जा रही थी वह उसके लिए परिचित था। कई घंटे बीत जाने के बाद भी जब वनेसा वापस नहीं लौटी तो उसकी मां ने पुलिस से संपर्क किया। पुलिस ने तुरंत तलाश शुरू की, उस जगह की खोज की जहां से वनेसा का मार्ग लगभग पहले शुरू की। रात आठ बजकर बीस मिनट पर एक पुलिस कुत्ते ने निशान उठाया और खोज दल को घनी वनस्पति वाले क्षेत्र में ले गया। सड़क से लगभग साठ गज की दूरी पर और रोसन्ना मार्कोटे के घर से एक मील से भी कम दूरी पर एक महिला के शव की खोज की गई और तुरंत उसकी पहचान कर ली गई और पीड़िता VANESSA MARCOTTE निकली।
शरीर की प्रारंभिक जांच से जासूसों को इसमें कोई संदेह नहीं रह गया कि वनेसा की मौत आपराधिक प्रकृति की थी। उसके शरीर से उसके कपड़े छीन लिए गए थे और उसके पैरों, हाथों और चेहरे पर कुछ चले हुए निशान थे, जिससे स्पष्ट था कि जिस स्थान पर शव मिला था वह शांत एकांत स्थान है, वहां कोई घर नहीं है, केवल सड़कें और उसके दोनों ओर जंगल हैं। वनेसा का सेल फोन और हेडफोन भी गायब थे। पुलिस ने आसपास के पूरे इलाके की गहनता से तलाशी ली, लेकिन इनमें से कोई भी सामान नहीं मिला। शव के बगल में घास पर आग के निशान वाला एक स्नीकर पड़ा हुआ था। अन्य स्थानों पर भी आग के निशान पाए गए। जासूसों ने निष्कर्ष निकाला कि अपराधी ने अपने डीएनए के निशान को नष्ट करने के लिए गैसोलीन का इस्तेमाल किया। फोरेंसिक विशेषज्ञों ने निर्धारित किया कि वनेसा की मौत का कारण गला घोंटना था। वह अपने जीवन के लिए लड़ी और परिणाम स्वरूप उसके नाखूनों के नीचे एक अज्ञात व्यक्ति का डीएनए पाया गया। इस तथ्य से कि वनेसा के कपड़े उतार दिए गए थे, अपराध का मकसद स्पष्ट हो गया। संक्षेप में कहें तो चिकित्सा परीक्षकों को पुरुष संपर्क के साक्ष्य मिले। डीएनए नमूनों का परीक्षण किया गया, लेकिन स्थानीय या राष्ट्रीय डेटाबेस में कोई मिलान नहीं पाया गया। चार हजार से कम आबादी वाले princeton के छोटे से शहर के लिए इस प्रकार का अपराध पूरी तरह से असामान्य था और इसलिए इसने पूरी स्थानीय आबादी को झकझोर कर रख दिया। अधिकारियों ने princeton और आसपास के सभी क्षेत्रों के निवासियों को सतर्क रहने के लिए कहा और किसी को भी कुछ भी संदिग्ध दिखने पर massachusetts राज्य हॉटलाइन या princeton पुलिस विभाग को इसकी सूचना देने के लिए कहा। वुस्टर जिला अटॉर्नी जोसेफ अर्ली जूनियर ने 11 अगस्त को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में पुष्टि की कि अपराधी पुरुष था और उसकी मृत्यु से पहले वनेसा के साथ संघर्ष के दौरान उसे मामूली चोटें खरोंचें आई थीं। वनेसा के साथ जो हुआ वह न केवल उसके परिवार और princeton निवासियों के लिए बल्कि उसके सहकर्मियों के लिए भी सदमे की तरह था। गूगल के एक प्रतिनिधि ने कहा कि VanessaMarcotte पिछले डेढ़ साल से हमारे न्यूयॉर्क कार्यालय में काम कर रही गूगल टीम की एक बहुत चहेती सदस्य थीं और स्वयंसेवी कार्यों के लिए अपने सर्वव्यापी मुस्कान, जुनून और boston खेलों के प्रति प्रेम के लिए जानी जाती थीं। हम गहरे सदमे और दुख में हैं और हमारी संवेदनाएं उनके परिवार और दोस्तों के साथ हैं। उनके अल्मा मैटर ने भी उन्हें श्रद्धांजलि दी। boston विश्वविद्यालय में executive director of media relations Colin Reilly ने कहा, हम उसके परिवार और दोस्तों के लिए बहुत दुखी हैं। वे हमारे विचारों और प्रार्थनाओं में हैं। पुलिस ने शुरू में वनेसा की मौत और कुछ दिन पहले न्यूयॉर्क शहर में एक अन्य धावक करीना वेट्रानो से जुड़ी एक घटना के बीच संभावित संबंध पर विचार किया।
2016 अगस्त को देर दोपहर में वेट्रानो अपने घर से एक ब्लॉक से भी कम दूरी पर क्वींस के स्प्रिंग क्रीक पार्क में दौड़ने के लिए गई। अपने पिता की चिंताओं के बावजूद वह अकेली भागी। उसे आखिरी बार शाम पाँच बजे के बाद जीवित देखा गया था। बार बार कॉल और टेक्स्ट मैसेजेस का जवाब देने में विफल रहने के बाद पार्क में प्रवेश करने से ठीक पहले वेट्रानो के पिता ने एक पड़ोसी को सूचित किया। न्यूयॉर्क शहर पुलिस विभाग के पुलिस प्रमुख जिन्होंने तलाश शुरू की। रात करीब 11 बजे उसके पिता को उसका शव पगडंडी से लगभग 15 फीट नीचे मिला। करीना वेट्रानो का शव खुला था और मौत का कारण भी गला घोंटना था। दोनों मामलों के बीच समानता के बावजूद जांचकर्ताओं को उनके बीच कोई संबंध नहीं लगा। छह महीने बाद ब्रुकलिन निवासी 20 वर्षीय चैनल लुइस को पुलिस ने तब गिरफ्तार कर लिया जब उसका डीएनए करीना वेट्रानो के शरीर पर पाए गए डीएनए से मेल खा गया। तेईस अप्रैल को 2019 लुइस को पैरोल की संभावना के बिना आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। लेकिन VanessaMarcotte की मौत के पीछे कौन था? जांचकर्ताओं के अनुसार जिस व्यक्ति ने वनेसा की जान ली, वह या तो princeton में रहता था या अक्सर आता जाता था और संभवतः इस क्षेत्र को अच्छी तरह से जानता था। जासूसों का यह भी मानना था कि VanessaMarcotte अपराधी को नहीं जानती थी और उनके रास्ते गलती से मिल गए थे। इस बीच कानून प्रवर्तन ने एक बार फिर जनता से मदद मांगी, जिनके लिए 24 घंटे अलग अलग फोन लाइनें स्थापित की गईं। अंततः एक प्रत्यक्षदर्शी ने बताया कि 7 अगस्त को दोपहर एक बजे के बाद वनेसा को पानी पीने के लिए एक स्थानीय सुविधा स्टोर के बाहर रुकते हुए देखा गया था। आखिरी बार उसे चलते हुए और सेल फोन पर बात करते हुए देखा गया था। जांचकर्ताओं का मानना है कि वनेसा पर हमला उस समय के अगले दो घंटों के भीतर हुआ जब उसे स्टोर के बाहर देखा गया था। उसका फोन रात दो ग्यारह बजे बंद हो गया था और उसके बाद से चालू नहीं हुआ है। पुलिस अधिकारी कई सुराग प्राप्त कर रहे थे और जांच कर रहे थे। जिस क्षेत्र में शव मिला था उस क्षेत्र के साथ साथ आसपास के क्षेत्र में भी कई बार खोज की, लेकिन इससे वांछित परिणाम नहीं मिल रहे थे। तीन महीने बाद जब पुलिस को मामले के बारे में अधिक जानकारी मिली, एक नए गवाह ने कहा कि 7 अगस्त को उसने दो बार एक गहरे रंग की फोर्ड एसयूवी को किनारे पर खड़ी देखा था, जहां वनेसा का शव मिला था। बाहर हुड के साथ 25 से 35 साल की उम्र का एक आदमी ड्राइवर था और जो हिस्पैनिक लग रहा था। पहली बार जब गवाह ने एसयूवी चलाई तो लगभग दोपहर के बारह बजकर पैंतालीस मिनट का समय था। उस समय ड्राइवर अपने वाहन के पास खड़ा था और फोन पर बात कर रहा था और दूसरी बार जब गवाह ने लगभग दो बजकर पैंतालीस मिनट पर उसी स्थान से गाड़ी चलाई, एसयूवी उसी स्थान पर खड़ी थी, लेकिन उसका हुड नीचे था और वाहन के अंदर या आसपास कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था। अधिकारियों ने एक हिस्पैनिक व्यक्ति की तलाश शुरू की जिसके पास एक काली एसयूवी थी और कथित तौर पर princeton के पास कहीं रहता था।
वनेसा की मृत्यु के छह महीने से अधिक समय बाद 23 फरवरी को 2017 दिन Worcester County District Attorney Joseph Early Junior ने जांच का अतिरिक्त विवरण जारी किया, यह बताते हुए कि वनेसा के शरीर पर पाए गए डीएनए को एक प्रयोगशाला में भेजा गया था और एक प्रोफाइल बनाई गई थी। डीएनए साक्ष्य और गवाहों की गवाही के आधार पर माना जाता है कि संदिग्ध 20 से 30 वर्ष की उम्र के बीच एथलेटिक कद काठी वाला, मध्यम कद का और छोटे या मुंडा बालों वाला एक हिस्पैनिक पुरुष था। यह भी माना गया कि अपराध के दिन संदिग्ध व्यक्ति के पास गहरे रंग की एसयूवी थी या उसकी पहुंच थी और हमले के कुछ दिनों के भीतर उसके शरीर के ऊपरी हिस्से में चोटें दिखाई दी होंगी। लगभग तीन सप्ताह बाद वुस्टर काउंटी की सड़कों पर पेट्रोलिंग कर रहे एक पुलिस अधिकारी ने एक व्यक्ति को देखा जो संदिग्ध व्यक्ति के विवरण से मेल खाता था। यह आदमी वैसा ही वाहन चला रहा था जैसा VanessaMarcotte की मृत्यु के दिन देखा गया था। पुलिस अधिकारी ने तुरंत लाइसेंस प्लेट नंबर अपने हाथ पर लिख लिया। कार के मालिक की पहचान पता करने के बाद पुलिस टीम उस घर में गई जहां वह रहता था। वह आदमी इकतीस वर्षीय angelo colon-ortiz था। कोलोन ऑर्टिस एक प्यूर्टो रिकन निवासी था जिसका कोई आपराधिक इतिहास नहीं था और उसके तीन बच्चे थे और वह एक साल से भी कम समय तक वूस्टर में रहा था। उन्होंने फेडेक्स में डिलीवरी करने वाले एक तीसरे पक्ष के ठेकेदार के लिए काम किया और princeton शहर और आसपास के क्षेत्रों से परिचित थे। उनके वूस्टर पड़ोसियों के अनुसार कोलन ऑर्टिस को परवर्ट बताया गया था और वे अक्सर पड़ोस के लोगों पर वल्गर कमेंट्स करते थे। princeton की एक पूर्व महिला डाक कर्मचारी ने यह भी कहा कि कोलन ऑर्टिस अक्सर अपने सहकर्मी के सामने उसके और अन्य महिलाओं के बारे में स्पेनिश में वल्गर कमेंट्स करता था। जब पुलिस ने एंजेलो से VanessaMarcotte के बारे में पूछा तो उसने कहा कि वह उसे नहीं जानता। इसके अलावा उसे यह भी याद नहीं है कि वनेसा पर हमले के दिन वह princeton में था या नहीं। उनसे अपने डीएनए का एक नमूना उपलब्ध कराने के लिए कहा गया और उन्होंने दस्तावेजों पर साइन करने पर सहमति व्यक्त की, जिससे संकेत मिलता है कि वह विश्लेषण के लिए अपना डीएनए प्रदान करने के लिए सहमत हैं। लैब को परीक्षण चलाने में कुछ समय लगा, जिससे पता चला कि कोलन ऑर्टिस का डीएनए VanessaMarcotte के नाखूनों के नीचे पाए गए डीएनए से मेल खाता है। 15 अप्रैल 2017 को उस व्यक्ति को गिरफ्तार किया और तीन दिन बाद आरोप लगाया गया। प्रोसिक्यूटर ने आरोप लगाया कि अपराध के दिन कोलन ऑर्टिस ने घटनास्थल से छह मील दूर एक स्टोर से पाँच डॉलर मूल्य का गैसोलीन खरीदा था और यह खरीदारी ढाई बजे की गई थी। इसका मतलब यह था कि उस समय तक वनेसा पहले ही मर चुकी थी और वह व्यक्ति सबूतों को नष्ट करने की कोशिश करने के लिए घटनास्थल पर लौट आया, अर्थात वनेसा के शरीर पर उसका डीएनए। जिला अटॉर्नी ने तर्क दिया कि डीएनए साक्ष्य सभी उचित प्रक्रियाओं के माध्यम से प्राप्त किया गया था, जिससे आरोप लगाने में मदद मिली।
हालांकि कोलन ऑर्टिस के वकीलों ने दावा किया कि उनके मुवक्किल का डीएनए नमूना अनियमित तरीके से लिया गया था। उन्होंने हवाला दिया कि भाषा की बाधा उनके ग्राहक को पूरी तरह से यह समझने से रोकती है कि उन्हें पुलिस को अपने डीएनए का नमूना प्रदान करने की आवश्यकता नहीं है। और कोलन ऑर्टिस ने कहा कि उन्हें नहीं पता था कि वह एक नमूना प्रदान करने से इनकार कर सकते थे। कोलन को दबाने के प्रस्ताव के समर्थन में एक एफिडेविट में ऑर्टिस ने लिखा कि हालांकि वह संयुक्त राज्य अमेरिका के नागरिक हैं, लेकिन उनका जन्म प्यूर्टो रिको में हुआ था और वह न तो अंग्रेजी बोलते हैं, न ही पढ़ते हैं और न ही समझते हैं। कोलोन ऑर्टिस ने लिखा है कि सोलह दो हज़ार सत्रह मार्च को स्टेट पुलिस के दो बड़े श्वेत अधिकारी किसी अन्य व्यक्ति के साथ मेरे घर गए जो स्पेनिश का वह संस्करण बोलता था जो मेरे लिए अजीब था। यह सिलसिला वर्षों तक चलता रहा, लेकिन अंततः 11 जनवरी 2022 को जज जेनेट केंटन वॉकर ने डीएनए साक्ष्य को दबाने के बचाव प्रस्ताव को रिजेक्ट कर दिया। कोलन ऑर्टिस ने स्वीकार नहीं किया कि वह फर्स्ट डिग्री के जीवन को छीनने के आरोप में दोषी है, लेकिन एक दलील में उसने दूसरे डिग्री के जीवन से वंचित करने का अपराध स्वीकार किया, एक ऐसा आरोप जिसमें कम सजा का प्रावधान है। उसने डकैती के आरोप में भी दोष स्वीकार किया, जिसमें 20 साल की जेल की सजा थी। प्रोसिक्यूटर ने कहा कि मार्कोटे का परिवार खुद को कठोर मुकदमे से बचाने की दलील पर सहमत हो गया। हम आभारी हैं और प्रसन्न हैं कि मुकदमा उसी तरह समाप्त हुआ जैसा हम हमेशा चाहते थे। यह आदमी अब ऐसी जगह पर होगा जहां वह किसी को उस तरह चोट नहीं पहुंचा सकता जिस तरह उसने वनेसा को पहुंचाई थी। मार्कोटे के परिवार ने जिला अटॉर्नी कार्यालय द्वारा जारी एक बयान में कहा, आइए इस राक्षस को सड़कों से दूर रखें। VanessaMarcotte के पिता ने कहा, पेरोल मिलने से बहुत पहले ही मैं मर जाऊंगा। angelo colon-ortiz 36 को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। अक्टूबर 2022 में वह डकैती के आरोप में 20 साल की सजा काटेगा और फिर आजीवन कारावास की सजा भुगतना शुरू करेगा, जिसमें पेरोल के लिए पात्र होने से पहले न्यूनतम 25 साल की सजा शामिल है। इससे पेरोल पात्रता से पहले कम से कम 45 साल की जेल होगी। वनेसा की आत्मा को शांति मिले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें।